नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अदिति शर्मा एंड स्वागत करती हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो खबरें आ रही हैं कि Rekha Bigg Boss OTT का हिस्सा बनने वाली हैं। अब ये क्या है, कैसे है और कहानी के पीछे का ट्विस्ट क्या है, इन खबरों में कितनी सच्चाई है, चलिए आपको इसके बारे में बताती हूँ। तो होने क्या वाला है कि रेखा को एक बड़ी जिम्मेदारी जो है मेकर्स ने दी है। रेखा बनकर आने वाली है tree of fortune Bigg Boss OTT के कंटेस्टेंट्स के लिए, और इसमें भी मैं ऐड करना चाहूंगी टॉप कंटेस्टेंट्स के लिए, क्योंकि आप सभी को पता है कि छह हफ्ते का जो है, छह हफ्ते तक ये शो चलने वाला है। एक हफ्ता निकल चुका है, पांच हफ्ते बाकी है और उसके बाद टॉप लेवल के जो कंटेस्टेंट्स होंगे उनको रेखा जी इंट्रोड्यूस करवाएंगी सलमान खान से। जी हाँ, रेखा बताएगी उनके प्लस माइनस पॉइंट, ये बताएगी कि उनको Bigg Boss 15 में क्यों जाना चाहिए, तो वो रीजन जो है वो रेखा बताने वाली है। तो एक बड़ा कनेक्शन Bigg Boss OTT और Bigg Boss सीजन 15 के बीच बनकर रेखा आने वाली है और ये है रेखा का रोल। बाकी Bigg Boss OTT में वो नहीं जाने वाली और वो घर के अंदर Bigg Boss सीजन 15 में भी नहीं जाने वाली, लेकिन रेखा का फिलहाल रोल ये है। तो जो भी ये बता रहे हैं कि रेखा Bigg Boss सीजन 15 में या Bigg Boss OTT में आपको घर के अंदर देखने को मिलेंगी, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। तो ये थी एक बड़ी जानकारी जो निकलकर बाहर आ रही थी। बाकी ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।